वीडियो शुरू करूँ उससे पहले ही मैं आपको बता दूँ, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है यदि आपकी परीक्षा होने वाली है तो। वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपकी परीक्षा में आने की पूरी की पूरी उम्मीद है। ठीक है, तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखते रहिएगा, एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं जो कि हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों ये BA 5th semester प्राचीन इतिहास का पूरा का पूरा मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर है जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है। ठीक है, ध्यान रखेंगे 23 और 24 का इसी बार का है। ठीक है, और काफ़ी यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हो चुकी हैं तो उसी का पेपर है। अगर आपकी परीक्षा लगे तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप सभी को पता ही है कि, अ, पर सब्जेक्ट में फिफ्थ सेमेस्टर में दो पेपर होते हैं। तो ये है हिस्ट्री यानी प्राचीन इतिहास का फर्स्ट पेपर, जिसका नाम है state economy and society of ancient. ठीक है, तो सारे क्वेश्चन इसी से संबंधित होंगे, ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा, प्रश्न पत्र का जरूर नाम मैच कर लीजिएगा। सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, फिर विस्तृत यानी कि लॉन्ग टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं। तो भैया ये प्रश्न मैंने लाखों बार आपको बताया होगा जब ने हमने हिस्ट्री की क्लास लगाई थी। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ये हमेशा फंसता ही फंसता है। मैंने जहाँ तक देखा है काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टों में, हिस्ट्री में भी फंसता है, सोशोलॉजी में भी फंस जाता है, कभी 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 ये क्वेश्चन उसमें भी फंसता है। ध्यान से सुनेंगे आप सभी, पॉलिटिकल साइंस में भी कभी कभी आ जाता है। ठीक है, और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। नालंदा जो विश्वविद्यालय है, ठीक है, ये प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं विख्यात केंद्र था। भारत में जब प्राचीन भारत था, ठीक है, यानी कि पहले का भारत, ठीक है, तो पहले भारत में ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर था और यहाँ पे लोग शिक्षा ग्रहण करने के लिए विदेश से आते थे, यानी कि ये बहुत बड़ा केंद्र था। जैसे कि इस समय मान लीजिए कि, ठीक है, बहुत बड़ा विश्वविद्यालय जैसे कि बीएचयू हो गया, ठीक है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय हो गया, मुंबई, मुंबई विश्वविद्यालय हो गया, ठीक है, दिल्ली विश्वविद्यालय हो गया, इस तरीके में इससे भी बड़ा ये विश्वविद्यालय था जिसमें बाहर से लोग पढ़ने आते थे। ठीक है, और ये प्राचीन, अ, भारत में उच्च शिक्षा यानी कि जो B A, B S C, B com, M A, M S C, M com यानी जो, जो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन वाली जो डिग्री है यहाँ पर मिलती थी। ठीक, उसका एक बहुत बड़ा विख्यात केंद्र था। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त काल, गुप्त काल के दौरान 5वीं सदी में कुमार गुप्त प्रथम ने किया था। इस बात को ध्यान रखेंगे। इसकी जो शुरुआत है वो गुप्त काल में की गई थी। किस सन से इसकी शुरुआत मानी जाती है? गुप्त काल से मानी जाती है। और इसकी जो स्थापना है, ठीक है, ध्यान रखिए, कुमार गुप्त ने की थी। ध्यान से सुनेंगे, कुमार गुप्त ने की थी। इतिहास के अनुसार सन ग्यारह सौ तिरानबे में बख्तियार खिलजी के आक्रमण के बाद इसे नेस्तानाबूत कर दिया गया था। तो इस प्रकार नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में लिखेंगे। ये हंड्रेड परसेंट हमेशा फंसता है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है कि फंसेगा ही फंसेगा। इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा टाइम लगाया क्योंकि ये कई बार आ चुका है प्रश्न। ये अति लघु दीर्घ उत्तर में किसी में भी आ सकता है। अब क्वेश्चन है कि वर्ण क्या है। वर्ण तो आपने हिंदी में सुना होगा, लेकिन ये इतिहास का प्रश्न है, तो इतिहास में वर्ण क्या होता है चलिए हम आपको बताते हैं।
ध्यान से सुन लीजिएगा, वर्ण जो है वही वो एक व्यवस्था होती है, ठीक है। इसमें स्तरीकरण की एक सामाजिक प्रणाली है, ठीक है। वर्ण व्यवस्था स्तरीकरण की एक सामाजिक प्रणाली या फिर सामाजिक व्यवस्था है जो समाज को उनकी सामाजिक तथा या फिर और आर्थिक क्षमताओं के आधार पर विभिन्न स्तरों में डिवाइड की गई, विभाजित की गई। वर्ण व्यवस्था पदानुक्रमित प्रणाली प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान प्रचलित की गई थी। जो ये वर्ण व्यवस्था है ये कब की गई थी? प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान प्रचलित की गई थी, वैदिक काल में, ठीक है। वर्ण व्यवस्था का सबसे पहला संदर्भ ऋग्वेद के दसवें मंडल में पाया जाता है। इस बात को भी ध्यान रखेंगे, वर्ण व्यवस्था का जो पहला संदर्भ है ये जो दुनिया का या सबसे बड़ा जो पॉपुलर वेद है, जिसका नाम सबसे पहला पॉपुलर वेद है, जिसका नाम है ऋग्वेद, उसी में उसके दसवें मंडल में ये पाया जा सकता है, ठीक है, वर्ण व्यवस्था। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, पिछले बार कई परीक्षाओं मतलब हो चुकी, उसमें भी क्वेश्चन आया था वर्ण से जुड़ा, तो मैंने सोचा इसके बारे में आपको जरूर पढ़ना चाहिए और आप लोग इसके बारे में जरूर रट के जाएंगे, ठीक है। बाकी इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको हम अभी दे देंगे, कैसे देंगे, कहाँ पर देंगे, वो भी हम आपको बता रहे हैं। सारे प्रश्नों का उत्तर भी आप लोगों के लिए प्रिपेयर किया गया है, वो भी बता रहे हैं कैसे मिलेगा, लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। समावर्तन ये बहुत कम क्वेश्चन आता है, हमेशा नहीं आता है, लेकिन थोड़ा परिचय है तो भैया क्वेश्चन है तो जान लेते हैं, ठीक है। और ये इतना महत्वपूर्ण फिलहाल नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। और समावर्तन का मतलब होता है कि एक ही समय में या साथ साथ घटित या विद्यमान होना, कोई चीज़ साथ साथ घटित हो, ठीक है, और वो किसी चीज़ में विद्यमान हो, समाहित हो, ठीक है। उदाहरण के लिए मान लेते हैं जो इतिहासकार हुआ करते थे, ठीक है, मतलब जो इतिहासकार हुआ करते थे, किसी विशिष्ट घटना, कोई भी घटना होती थी ना, तो उसके विशेषज्ञ होते थे। भाई किसी के बारे में जैसे कि न्यूज़ चलता है, जैसे राम मंदिर इस समय बन रहा है, तो राम मंदिर में क्या होता है, लोग एकदम घुस जा रहे हैं, उसके डिटेल पे जानकारी निकाल रहे हैं और उस घटना को देखते हैं और बताते हैं, उसी समय उसको ऑनलाइन भी कर देते हैं, मतलब कि लोग जानने भी लगे, ठीक है। मतलब कि विशिष्ट घटना को विशेषज्ञों द्वारा उसी समय उस चीज़ को प्रस्तुत कर देना, उसी तरह वो उस चीज़ को मतलब कि घटना को जो जिस समय घटना वो घटित हो रही है, जिस समय वो बन रही है, उसी को लाइव प्रसारण कर देना, ठीक है। ये होता है समावर्ती का मतलब, वर्तन का मतलब, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पुत्र के प्रकार बताइए। ये क्वेश्चन आपको थोड़ा कंफ्यूज कर रहा होगा कि भैया पुत्र के प्रकार में क्या आ जाएगा, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, प्राचीन इतिहास में एक क्वेश्चन ये या फिर एक टॉपिक्स का टॉपिक है जिसमें ये क्वेश्चन पूछा गया कई बार, और ये है भी पुत्र के प्रकार। तो आपकी जानकारी की बता दें, प्राचीन भारत में पुत्र के, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे पहले इसका उत्तर कि ये यह जो है ना, ये व्यापत्य कल्पित है, कल्पित, कल्पना करने वाली बात कल्पित है, ठीक है। मनु ने बारह प्रकार के पुत्र कहे हैं, ठीक है, किसने? बारह प्रकार के पुत्र हैं, ठीक है, टाइप ऑफ सन्स, यानी कि बारह प्रकार के हैं, जिनके नाम आपको हम क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज देंगे उसमें हम आपको दे देंगे, ठीक है। नाम थोड़ा भाई टाइम लगेगा पढ़ने में, इसलिए बारह होते हैं, जान लीजिए। बाकी कौन कौन से होते हैं अभी हम आपको बता देंगे। नाविक व्यापार ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इसको इग्नोर कर देंगे। समिति जो कि आप जानते हैं कि समाजशास्त्र में आता है और आपके हिस्ट्री में पूछा गया क्वेश्चन, तो समिति के बारे में आप सभी को मालूम है कि समिति जो होता है व्यक्तियों का समूह होता है, ठीक है। समिति क्या होता है? व्यक्तियों का समूह होता है, जिसे हम लोग समिति के नाम पे जाते हैं, या किसी विशेष हित या हितों की पूर्ति के लिए बनाया जाता है, ठीक है। जो समिति होती है किसी चीज़ की, मान लीजिए किसी चीज़ को, कोई समाज को या फिर किसी इंसान को, या फिर आप लोग देखते नहीं कि अनाथ लोगों को, या फिर आप लोग देखते हैं कि बहुत सारे जो अनाथ के साथ साथ विकलांग होते हैं, कहीं पे किसी को कुछ समस्या होती, बच्चे होते हैं अनाथ आश्रम, ठीक है, तो ये उन्हीं के हित के लिए, उन्हीं के ठीक है, उन्हीं के लिए बनाई जाती ताकि वो ग्रुप के माध्यम से उनका हित किया जा सके, उनकी भलाई की जा सके। कोई भी मान लीजिए अनाथ आश्रम है, या फिर कहीं पर मान लीजिए बहुत लोग ऐसे हैं जो गूँगे बहरे बच्चे फिर बूढ़े रहते हैं, बुजुर्ग रहते हैं, ठीक है, तो उन सभी के हित के लिए बनाई जाती है, ठीक है, और उनके जो ज़रूरतें होती हैं उनकी पूर्ति के लिए भी ये बनाई जाती है, ठीक है। जैसे कि परिवार, विद्यालय, व्यापार, संघ, चर्च, धार्मिक संघ, राजनीतिक दल, राज्य इत्यादि। भाई मैंने आपको सिंपल उदाहरण दिया, बाकी आप लोग इसको अपने अनुसार अलग-अलग समझ सकते हैं, ठीक है। भैया सिंपल सा उत्तर यही है कि भैया ये समित व्यक्तियों का समूह होता है। तो भैया परिवार में भी आप लोगों के बहुत लोग रहते हैं तो वो समूह हो गया, विद्यालय में बहुत सारे बच्चे रहते हैं और टीचर रहते हैं तो उनका समूह हो गया। कोई व्यापार आप कर रहे हैं, कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें कंपनी, तो उसमें बहुत सारे लोग रहते हो, लोगों का एक तरीके का समूह हो गया तो वही समिति हो गया। राजनीति है कोई, तो राजनीति भैया कोई जैसे भाजपा है और सपा है और कांग्रेस है, तो उसमें बहुत सारे अलग-अलग नेता रहते हैं, लेकिन वो इंडिविजुअली एक ही पार्टी के रहते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोग हैं जो बीजेपी में हैं, जैसे कि आपके, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है, और राजनाथ जी हैं, योगी जी हैं, केशव प्रसाद मौर्य जी हैं, और बहुत सारे जो नेता हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक ग्रुप में ही तो हैं, तो इसी को हम समिति के नाम से पुकारेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल दे रहे हैं हम आप लोगों को, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि मंत्रिपरिषद के बारे में बताइए। तो मंत्रिपरिषद भी बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मंत्रिपरिषद के बारे में लिखेंगे कि भारत में संसदीय प्रणाली को ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। ध्यान से सुनेंगे, भारत में जो संसदीय प्रणाली है ये ब्रिटिश का जो संविधान है वहीं से लिया गया है। मंत्रिपरिषद जो है ये भारतीय राजनीतिक प्रणाली की एक वास्तविक कार्यकारी संस्था है। ध्यान से सुनेंगे, ये भारतीय राजनीतिक प्रणाली की एक वास्तविक कार्यकारी संस्था है मंत्रिपरिषद, ठीक है, जिसका नेतृत्व प्रधानमंत्री के हाथों में होता है। ओके, हमारे संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में, इसमें अनुच्छेद चौहत्तर में मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में उल्लेख किया गया है, जबकि अनुच्छेद ठीक है, अनुच्छेद पचहत्तर मंत्रियों की नियुक्ति एवं उनके कार्यकाल से संबंधित है, ठीक है। तो इस प्रकार छोटा सा परिचय लिखेंगे, ठीक है। और अनुच्छेद चौहत्तर में मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में उल्लेख किया गया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और जो इसका नेतृत्व होता है प्रधानमंत्री के हाथों में होता है। और एक ये क्या है ना, भारतीय राजनीतिक प्रणाली की एक वास्तविक कार्यकारी संस्था है मंत्रिपरिषद। तो इस तरह बेसिक उत्तर पढ़ लेंगे, बाकी आप अपने अनुसार इसका इंटरनेट पे गूगल पे सर्च कर सकते हैं उत्तर, जो आपको अच्छा लगे वो तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि दंड नीति क्या होती है भैया? तो दंड नीति जो है ना, ये क्या है ना, राजा के लिए निर्दिष्ट चार उपायों में से एक है। मतलब कि भैया क्या होता है कि जो राजा होता है वो किसी को भाई जब वो अच्छा काम करता है तो उसके लिए उसको क्या दिया जाता है, उसको पुरस्कृत किया जाता है। अगर वो गलत काम किया जाता है तो उसको दंड भी दिया जाता है, ठीक है। और भी बहुत सारे उसके जो चार ठीक है उपायों में से एक है, तो उसमें दंड भी देना एक राजा का ही कार्य होता है। किसी मान लीजिए कोई जहाँ पर रा, राजा वाला माहौल होता है, यानी कि पहले क्या था, राजा लोग थे, राजा के अंतर्गत प्रजा रहती थी, ठीक है। तो अगर वो अच्छा काम करता था तो उपहार दिया जाता था, पुरस्कृत किया जाता था, और गलत काम करता था तो दंड दिया जाता था, ठीक है। तो प्राचीन भारतीय संस्कृति में दंड के सभी पक्षों पर गहनता से विचार हुआ है। किस चीज़ पे? प्राचीन भारतीय कल्चर में दंड के सभी जो पक्ष हैं उन पे बहुत ही डीपली गहराई से विचार हुआ। दंड देने का अधिकार राजा का था, किंतु राज व्यवस्था के लिए नियुक्त अन्य अधिकारी भी दंड दे सकते हैं। मतलब कि वहाँ के मान लीजिए कि राजा के बहुत सारे, ठीक है, मंत्री भी रहते हैं, ठीक है, और बहुत सारे उनके ठीक है, सलाहकार भी रहते हैं। कोई मान लीजिए राजा है तो राजा के बहुत सारे मंत्री भी छोटे-छोटे रहते हैं, और उनके राज्य में रहने वाले कुछ जैसे कि आपने सुना होगा दरबारी लोग रहते हैं, दरबारी कवि लोग रहते हैं, तो उनका भी वो भी मतलब कि अगर राजा नहीं है तो उस केस में वो लोग भी उसको दंड दे सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे बेसिक सा परिचय दंड के बारे में, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सलाका क्या है? तो सलाका कोई इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सलाका अच्छ क्रिया या घृत कर्म भारत का बहुत प्राचीन व्यवसान है। वैदिक काल में और उसके बाद महाभारत के युग में बहुत प्रचलित था। या अच्छ या ठीक है सलाका से खेला जाता था। इन सलाकाओं पर अंक लिखे होते थे जिनकी गणना को दावे कहा जाता था। इनसे खेलते समय कभी-कभी अप्सराओं का आह्वान किया जाता था जो अपने प्रभाव से अनुकूल दावे लाती थी। तो इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन आपको इसका उत्तर हम दे देंगे तो आप तैयार भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है भैया सीता से जुड़ा, तो सीता माता सीता से जुड़ा इस क्वेश्चन को हम समझेंगे। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि देवी ठीक है, देवी सीता माता जो हैं, ठीक है, मिथिला के नरेश राजा जनक के श्रेष्ठ पुत्री थी। इनका विवाह अयोध्या के नरेश राजा दशरथ के श्रेष्ठ पुत्र श्री राम से स्वयंवर में शिवधनुष को भंग करने के उपरांत हुआ था। इन्होंने स्त्री व प्रतिव्रता धर्म का पूर्ण रूप से पालन किया, जिसके कारण इनका नाम बहुत आदर से लिया जाता है। तो आप सभी को मालूम है कि राम मंदिर बन रहा है, तो भैया समझ गए होंगे। और बहुत सारी चीज़ें जो है वो मिथिला से आ रही हैं, यानी कि कहाँ से आ रही हैं, मिथिला। मिथिला मतलब कि जनकपुर से आ रही हैं, ठीक है। और जनकपुर कहाँ है आप सभी को मालूम है, कमेंट सेक्शन में बताइए कहाँ पर है। चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी।
तो इस प्रकार अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, जो कि सारे के सारे जो जो मैंने बताए महत्वपूर्ण है। अब लघुत्तरीय क्वेश्चन देख लेते हैं कौन कौन से परीक्षा में आने के चांस है, तो ध्यान से वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। पहला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है भैया, प्राचीन भारतीय परिवार में जो पुत्री होती थी उसकी दशा के बारे में बताना है, यानी कि पहला का जो भारत था उसमें आज से 200 साल पहले, 100 साल पहले जो पुत्री होती थी किसी परिवार में, उनकी दशा के बारे में वर्णन करना है, पढ़ाई कराई जाती थी या नहीं कराई जाती थी, काम कराया जाता था या कब शादी कर दी जाती थी, ये सब चीज़ें आपको लिखना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका नोट कर लीजिएगा, ठीक है। इसका उत्तर आपको गूगल पे मिल जाएगा, सिंपल सा तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गुप्त काल में व्यापार का वर्णन कीजिए। गुप्त काल से जुड़ा एक दो प्रश्न पक्का फंसेंगे गारंटी के साथ, तो, तो गुप्त काल के बारे में शुरू से लेकर लास्ट तक परिचय पढ़ लीजिएगा अगर आपको 10 नंबर पक्के करने हैं तो। ओके, अगला के प्राचीन भारत में ठीक है करारोपण के विविध सिद्धांतों का विवेचन कीजिए, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जाति की उत्पत्ति, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये कई कई बार परीक्षा में फंसा भी है और इस बार भी आने की उम्मीद जताई जा रही है। तो जाति की उत्पत्ति कैसे हुई, जो कास्ट आप लोग जानते हैं कि जो ठाकुर, ब्राह्मण, शूद्र, वैश्य, ठीक है, जो बहुत सारी जातियाँ हैं, ठीक है, उन्हीं से संबंधित क्वेश्चन है कि जात की जो उत्पत्ति हुई कैसे हुई उसके बारे में विवेचना करना पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन, कई बार आ भी चुका है। अगला सात नंबर क्वेश्चन है कि भारत, प्राचीन भारत में मंत्री परिषद के संगठन की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो मंत्री परिषद से जुड़ा क्वेश्चन आपने देखा भी, अति लघु उत्तर में भी आया था और दीर्घ उत्तर लघु उत्तर में पूछा गया। तो सिंपल सा एक प्रश्न आपको तैयार करना बनता है मंत्री परिषद से जुड़ा, ठीक है। अगला कि भारत, प्राचीन भारत में भूस्वामित्व पर निबंध लिखिए, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता तो आप चाहे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सक-, सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारत में राज्य के सप्तांग सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला आपको देखने को मिलेगा दीर्घ उत्तर प्रश्न। दीर्घ, दीर्घ उत्तर में देख लेते हैं कौन कौन से प्रश्न हैं, ठीक है। पहला प्रश्न है कि राजतंत्र के, अ, देवत्व की विवेचना कीजिए, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, इग्नोर कर दीजिएगा। अगला महत्वपूर्ण, इसको जरूर ध्यान रखेंगे, कौटिल्य के अनुसार मंडल सिद्धांत का, ठीक है, समालोचनात्मक वर्णन कीजिए। कौटिल्य से जुड़ा क्वेश्चन फंस जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला भी बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है कि भारत, प्राचीन भारत में स्त्रियों की स्थिति पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। जब जब मैंने परीक्षा में देखा है तब तब जितने भी पेपर हो चुके हैं पिछले सालों में, जब सेमेस्टर प्रणाली नहीं थी तब भी उससे पहले भी प्रश्न आते थे, ठीक है। भारत में, ठीक है, प्राचीन भारत में स्त्रियों की स्थिति से संबंधित या फिर प्राचीन भारत में स्त्रियों जित स्त्रियां जो थी उनकी स्थिति कैसी थी, कैसे अपना जीवन यापन करती थी, क्या उनको समस्याएं थी, क्या उनको समस्याएं नहीं थी, उसके बारे में आपको सब लिखना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारत में वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति एवं विकास पर प्रकाश डालिए। वर्ण व्यवस्था आपने ऊपर देखा थी, लघु उत्तर में पूछा गया था, दीर्घ उत्तर में पूछा गया था। सिंपल सा बनता है कि वर्ण व्यवस्था से जुड़ा एक क्वेश्चन फंस जाएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है, इस बात को, वो चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, ठीक है। तो इस प्रकार आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। तो इस मॉडल पेपर में जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद के हिसाब से, वो मैंने आपको बता दिए। I hope आप उनको तैयार कर लेंगे। बाकी जो ये अति लघु उत्तरीय वाले प्रश्न, इनकी पूरी की पूरी पीडीएफ हमने तैयार की है, इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे दे देंगे और साथ साथ में ये मॉडल पेपर भी दे देंगे, ठीक है। तो आपको लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर इंटरनेट पे या फिर क्वेश्चन बैंक सीरीज में पढ़ना है। बाकी अति लघु उत्तरीय वाले का उत्तर तो हमने तैयार कर लिया, वो हम आपको दे देंगे, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Telegram और व्हाट्सअप का, तो वहाँ पे ज्वाइन होकर मैसेज कर दीजिएगा और मैसेज करके आप ले लीजिएगा हमसे, ठीक है, पीडीएफ। जय हिंद। और इसके अलावा एक और हमारे पास यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर है, अगर उसको भी चाहिए तो उसको भी आप लोग हमें मैसेज करके ले सकते हैं। तो दोनों मॉडल पेपर को अच्छे से सॉल्व कर लेंगे तो ये है कि आप चालीस से पचास साठ नंबर आसानी से ले आएंगे परीक्षा में। जय हिंद।